Yojana in Hindi YouTube channel पर आपका स्वागत है। महिलाओं के लिए बड़ी अच्छी खुशखबरी है, क्योंकि अब महिलाओं को राज्य सरकार पचास हज़ार रुपये देगी और यह पचास हज़ार रुपये किन महिलाओं को मिलेंगे, कैसे इसमें आवेदन करना है और इसमें क्या क्या डॉक्यूमेंट आपके लगेंगे और क्या योग्यता आपकी होनी चाहिए। जी हाँ, अगर आप एक महिला हैं तो आपके लिए बड़ी अच्छी खुशखबरी है, क्योंकि अब राज्य सरकार की ओर से आपको पचास हज़ार रुपये मिलने वाले हैं। तो कौन सी योजना के अंतर्गत यह पचास हज़ार रुपये मिलेंगे और इसमें आपको जो आवेदन करना है वह कैसे करना है और इसमें क्या क्या डॉक्यूमेंट आपके आवेदन में लगेंगे, सब कुछ जानकारी हम आपको इस वीडियो के माध्यम से देने वाले हैं। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, लेकिन उससे पहले अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक करिएगा और चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और संपूर्ण जानकारी आपको देते हैं। देखिए दोस्तों, subhadra yojana राज्य में भारतीय जनता पार्टी के द्वारा शुरू की गई एक नई पहल है। यानी कि इस योजना का जो नाम है वह subhadra yojana है और यह योजना भारतीय जनता पार्टी के द्वारा राज्य में शुरू की गई है, जो महिलाओं को वित्तीय सहायता प्रदान करने का उद्देश्य रखती है। इस योजना के तहत राज्य की महिलाओं को सरकार की ओर से पचास हज़ार रुपये की सहायता प्रदान की जाएगी, जिससे वे अपनी आर्थिक स्थिति में सुधारने और अपनी स्वतंत्रता बढ़ाने के लिए उपयोग कर सकेंगी। यानी कि subhadra yojana के अंतर्गत जो राज्य की महिलाएँ हैं उन्हें पचास हज़ार रुपये की सहायता राशि दी जाएगी, जिससे वह अपनी आर्थिक स्थिति सुधार सकें और अपना जो स्वतंत्रता बढ़ाना है उसका उपयोग में ला, उसे ला सकें। यह योजना महिलाओं के समृद्धि और समाज में उनके स्थान को मजबूत करने का प्रयास है, ताकि वे स्वावलंबी बने और अपने परिवार की देखभाल में मदद कर सके। यानी कि खास करके महिलाओं को आगे बढ़ाने के लिए यह योजना शुरू की गई है। इस योजना में क्या महत्वपूर्ण दस्तावेज लगेंगे? subhadra yojana में शामिल होने वाली महिलाओं के पास कुछ महत्वपूर्ण डॉक्यूमेंट भी होने ज़रूरी हैं, जैसे आधार कार्ड, बैंक खाता, पते का आय प्रमाण पत्र, आय प्रमाण पत्र, ration card, mobile number, passport size के फ़ोटो। या अगर आपके पास ये डॉक्यूमेंट है तो ही आप इस योजना में आवेदन कर सकती हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। इस योजना में शामिल होने के लिए आपकी क्या योग्यता होनी चाहिए? आप उड़ीसा के मूल निवासी होनी चाहिए। यानी कि यह जो योजना है उड़ीसा राज्य सरकार के द्वारा शुरू की गई है, जैसा कि मीडिया रिपोर्ट से हमें जानकारी मिली है। और आपकी आयु अट्ठारह वर्ष या उससे अधिक होनी चाहिए। आप गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाली महिला हों। दोस्तों, इस योजना में आपको कुछ योग्यता रखनी है तभी जाकर के आप इस योजना के पात्र हैं। और इस योजना में आवेदन आप ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों तरीके से कर सकते हैं। ऑफलाइन अगर आप इसमें आवेदन करते हैं तो आपको अपने जो बाल विकास विभाग है वहाँ पर जा कर के आवेदन कर सकते हैं, या फिर अपने आंगनवाड़ी केंद्र में जा कर के आवेदन कर सकते हैं। और अगर आप ऑनलाइन आवेदन करना चाहते हैं तो आप अपने नज़दीकी सीएससी सेंटर में जा कर के आवेदन कर सकते हैं। अगर आप पात्र हैं तो आपको भी पचास हज़ार रुपये राज्य सरकार की तरफ से दिए जाएंगे। तो यही थी जानकारी कि किन महिलाओं को यह पचास हज़ार रुपये मिलेंगे और क्या योजना है। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करिएगा और चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा।